मूंग के हलवे से रिलेटेड एक क्वेरी तो कॉमन है कि वो हलवा या तो टाइट हो जाता है बनाते समय या उसका स्वाद शादी में मिलने वाले या रेस्टोरेंट में मिलने वाले हलवे के जैसा नहीं होता है। तो मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के ज़रिए बताऊंगी जिससे ये हलवा एकदम शादी में मिलने वाला जैसा ही होगा। और मैं इसमें एक इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करूंगी जिससे ये हलवा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगा। वो इंग्रेडिएंट मैं आपको लास्ट में वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और शुरू करते हैं इसको बनाना। इस हलवे को बनाने के लिए हमें लेना है एक कप मूंग की दाल। यहाँ पे हम मूंग की दाल जो इस्तेमाल कर रहे हैं उसे हमें भिगोना नहीं है और ना ही भिगोई हुई दाल का इस्तेमाल करना है। बस इसे तीन से चार बार अच्छे पानी से साफ़ कर लेंगे। इस तरीके से जब दाल साफ़ कर लेंगे तो जो किचन का कपड़ा होता है या आपके पास कोई कॉटन का कपड़ा हो उसे ले लेंगे और उसके ऊपर ये सारी दाल डाल देंगे। हमें यहाँ पे दाल को भिगोना या सुखाना कुछ भी नहीं है। बस एक कपड़ा और लेंगे और इससे उस दाल को रब करेंगे जिससे कि उसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इस तरीके से करने के बाद में इसे छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। जब तक दाल हमने छोड़ दी है हम पीस लेते हैं चीनी। उसके लिए लेंगे एक कप चीनी। जितनी दाल ली है उतना ही चीनी भी लेना है। अब इसमें मिलाएंगे चार इलायची और इसका पाउडर बना लेंगे। इलायची मैं पाउडर नहीं लेती हूँ, ऐसे अगर आप इलायची डालेंगे ना तो किसी भी मीठे में उसका स्वाद ज़्यादा हो जाएगा। आप उसके बाद देखेंगे दाल से जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकल गया है। अब हम इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट इसे सिर्फ पाँच मिनट करना है। उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे और फिर हमें इसे पीस लेना है। उसके बाद सेम पैन में लेंगे एक चम्मच देसी घी और उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स हम पहले रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। मैंने तो यहाँ पे सिर्फ काजू और बादाम लिया था। काजू मैंने पहले ही काट लिया था। जब बादाम और काजू इस तरीके से रोस्ट हो जाएंगे इन्हें हम निकाल लेंगे। अब सेम पैन में लेंगे दो चम्मच देसी घी। इस हलवे में जो हम देसी घी का इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक साथ इसमें नहीं डालेंगे, हम बैचेस में उन देसी घी का इस्तेमाल करेंगे। पहले बैच में दो चम्मच देसी घी डालेंगे। जब वो गर्म हो जाएगा तब ये मूंग की दाल का जो पाउडर हमने बनाया था वो इसमें डाल देंगे और इस दाल को इस घी के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब घी और दाल अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी और फिर से इसको मिक्स करेंगे और इस बार करीबन एक मिनट तक हम इसे ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर से इसमें डालना है दो चम्मच देसी घी और अब हमें इसे पकाना शुरू करना है। इस टाइम पे याद रखिएगा गैस का फ्लेम हमें धीमा रखना है। इस बार जब आप इसमें दो चम्मच घी डालेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो मूंग की दाल का हलवा है ये गीला होने लगेगा। जब इसमें इस तरीके से बबल्स आने लगेंगे और ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तब हम डालेंगे इसमें ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिसकी मैंने स्टार्टिंग में बात की थी, वो है एक चम्मच मिल्क पाउडर।
इससे इस हलवे का स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है और इस जो हमें बाहर मिलता है ना शादी में या रेस्टोरेंट में, इसका स्वाद एकदम वैसा ही हो जाता है। अब इसमें डालेंगे पानी। पानी डालते समय याद रखिएगा कि थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो ये हलवा टाइट होने का सबसे बड़ा कारण होता है। अगर आप पानी एक साथ डाल देंगे तो ये मूंग की दाल का हलवा पक्का आपका टाइट हो जाएगा। बस इसको मिक्स करते रहेंगे और अब इसमें डाल देंगे चीनी जो हमने स्टार्टिंग में पीसी थी और इसे इसके बाद मिक्स करेंगे। चीनी डालने के बाद आप देखेंगे ये हल्का सा गीला होने लगा है हलवा और इसका कलर भी चेंज हो गया है। लेकिन टेंशन मत लीजिएगा, आप इसको पकाएंगे थोड़ी देर तो ये उसी सेम कलर में आ जाएगा और इसका ये जो गीली कंसिस्टेंसी हो गई है ये भी नॉर्मल हो जाएगी। हलवे में आपको एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, वो है पेशेंस। जी हाँ, जब आप हलवा बनाएंगे तो इसमें पेशेंस की बहुत ज़रूरत रहती है। जब ऑलमोस्ट ये बनकर तैयार हो जाएगा तब इसमें डालेंगे दो चम्मच Desi Ghee और ड्राई फ्रूट्स। हम इसे ढककर नहीं पकाएंगे, ऐसे ही खुला पका रहे हैं क्योंकि हम दाल पहले ही रोस्ट कर चुके हैं। अब आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से हलवा चारों तरफ से घी छोड़ना शुरू कर दिया है और इसने पान को भी छोड़ दिया है, मतलब ये लमसम बनकर तैयार है। लेकिन हम इसे तीन से चार मिनट और पकाएंगे और उसके बाद में आप देखेंगे तो हलवे की कंसिस्टेंसी ऐसी हो जाएगी। ये परफेक्ट शादियों वाला, रेस्टोरेंट वाला हलवा हमारा बनकर तैयार है। इसे ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालकर और गार्निश करेंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा और इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।